का मैं दूस्तों एटुजेग का नहीं आप लोग का बहुत-बहुत साउगत हैं आज हम लोग आझी ककलास में देखेंगे सर्फ हैं कारा है सर्फंक क्या है यह जो दो से पुर्णता विभाजित हो जाSamzi कैते है जैसे इसका एक्जामपल में है दो चार छे आठ नौ नहीं हो सकता है क्योंकि नौ विशम संख्या जो नौ है दो से पूर्णता नहीं विवाजित होगा है इसलिए नौ को हम लोग नहीं बोल सकते हैं कि समसंख्या है हाँ दस हो सकता है ग्यारा भी नहीं होगा बारा ऐसा ही लाजिए कहां तक अनंग कर आपकर आपसे पूछ दिया जाए कि सबसे चोटी समसंख्या होगा दो लेकिन इसे पूछ दिया जाए कि सबसे बड़ी समसंख् तो हम लोग ग्यात नहीं कर सकते जिसे कि हम लोग पहले देखें तो पहले दियों में कि पुर्ण संख्या क्या है जीरो से स्कार्ट हने वाली संख्या को पुर्ण संख्या बोलते हैं वहां तसा होता था कि सबसे चोटी पुर्ण संख्या जीरो यहां होगा कि सबसे बड़ी स संख्याओं को भी आप नहीं कर सकते हैं आगे दखिए पर्थम यान करमागा संख्याओं का योग क्या होगा तो योग के लिए फर्मूला होता है यान इंटु यान पलस वन यान इंटु यान पलस वन कहां तक पर्थम यान करमागा संख्याओं का योग क्या होगा तो यान इ आधर संख्याव क्या होगा इन इसमें बोल दिया कि पचास तक इसमें सब भी आईगा और विसम भी आईगा कहां तब पचास संख में आधर सभागों होगा तोगा यहां 25 क्योंकि 25eً को 25 लिए 20 calling 25 सोब ते यहां लिंद भाल मांद 25 होगा अब यो earning क्या उता है यहां 21sl1 25 006 लेकिन आउसत के लिए फर्मुला होगा क्या यहन पलस वान खरी यहन के मार कितना हम लोग लिखा ले थे पचीस अब पचीस में एक जोड़ेंगे तो कितना आएगा चब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्षब्ष कि पचास तक में आएगा और विसम भी आएगा लेकिन इसमें क्या है पचास होगा खली संख्या लेना पचास तक में अगले वीडियो में हम लोग देख लेंगे और नमर क्या है और नमर के बाद देख लेंगे अबहाद संख्या क्या है आगे हमारे आज के लिए ही तो बाकी हम लोग मिलेंगे अगले कराशने